हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug 2023 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। neet ug 2023 की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए, ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो गाइज neet ug 2023 की जो कट ऑफ है, अगर मिनिमम आपके इतने मार्क्स नहीं आते हैं तो आप किसी भी स्टेट में कोई भी कॉलेज, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, आप नहीं ले पाएंगे। ठीक है, तो कितने मार्क्स की आपको ज़रूरत है, कितने मार्क्स मैंडेटरी है, कितने मार्क्स आने ही आने चाहिए, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug exam, cut off, result, counselling आपकी पल पल की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। क्योंकि अगर एक इन्फॉर्मेशन भी काउंसलिंग के टाइम आपकी मिस हो जाती है तो आपको एक भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि टाइम टू टाइम सभी स्टेट्स के अपडेट आप तक पहुंच सके। अब देखिए गाइस, ये वीडियो जो होगा ये सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ neet ug 2023 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो देखिए, वैसे सभी स्टेट्स की कट ऑफ अलग-अलग होती है, लेकिन एक कट ऑफ होती है जो सेम होगी, जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे जाते हैं, जो मिनिमम कट ऑफ रखी जाती है वो सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए इक्वल होती है। उसका मतलब क्या होता है कि वो स्टूडेंट्स काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और जो स्टूडेंट्स काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे उन्हीं को गवर्नमेंट या प्राइवेट कैसा भी कॉलेज अलॉट होगा। जो काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, मतलब मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उनसे भी कम मार्क्स अगर स्टूडेंट्स के आते हैं तो वो काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट कर ही नहीं पाएंगे। और जब काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो उनको जो कोई भी किसी भी टाइप का कॉलेज, चाहे आप डोनेशन पर लेना चाहे तो भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्योंकि लास्ट से लास्ट ईयर काफ़ी सारे स्टूडेंट पकड़े गए हैं, 2022 में भी खैर पकड़े गए हैं काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स जिनने फर्जीवाड़ा किया था, फर्जी एडमिशन लिए थे, पकड़े गए, बाद में उनको बाहर भी निकाला गया। ठीक है, तो देखिए गाइस, हम देख लेते हैं एक बार मिनिमम कितने मार्क्स आपके होने चाहिए कि आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब देखिए गाइज, यहाँ पर पूरा डेटा लिया गया है, जनरल के कितने जो है अप्लाई किए, ओबीसी, एससी, एसटी, तो उन सब की यहाँ पर कट ऑफ मार्क्स भी जो है वो आपकी यहाँ पर डाली गई है। तो ये मार्क्स रेंज है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ है कि इतने मार्क्स आपके होने ही होने चाहिए। एक्चुअल में ये एक्चुअल डेटा है, ऑफिशियल डेटा है 2022 का।
ठीक है, तो आप 2023 का एग्ज़ाम दे रहे हैं। अब देखिए 2022 में जो टोटल कैंडिडेट्स थे वो 18 लाख के अप्रोक्स थे जिनने neet ug का एग्ज़ाम दिया था। लेकिन अगर मैं बात करूं 2023 की तो 21 लाख के करीब स्टूडेंट्स हैं जो neet ug 2023 का एग्ज़ाम दे रहे हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ढाई तीन लाख, अ, कैंडिडेट्स जो है इस बार ज़्यादा है 2022 से, तो कट ऑफ जो है बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो ये जो कट ऑफ दी गई है ये ऑफिशियल डेटा है, ऑफिशियल कट ऑफ है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की। तो इसके अंदर आपको ऐड करके चल लेना है प्लस ट्वेंटी मार्क्स। वैसे ट्वेंटी मार्क्स काफ़ी होते हैं, ये आप सभी को पता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा भी competition होगा तो प्लस ट्वेंटी मार्क्स आप इनके अंदर ऐड करके चलिए। जैसे ये जनरल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ अगर मैं बात करूँ तो ये होगा 137 के आसपास। ठीक है, मिनिमम जनरल में आपके मिनिमम इतने मार्क्स होने चाहिए तभी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, चाहे आप किसी भी स्टेट के स्टूडेंट हो। या आपका ओबीसी एससी एसटी है तो ओबीसी एससी एसटी के अंदर भी आप ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स ऐड करके चलिए। तो अगर मैं, आ, 113 के आसपास आपके मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, और, आ, जो मैक्सिमम रेंज माननी है आप ये मान सकते हैं प्लस ट्वेंटी करके। आफ्टर that guys, आप अगर बात करेंगे जनरल पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की तो जनरल पीडब्ल्यूडी के अंदर आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो 105 से 116 मिनिमम, अ, क्वालिफाइंग मार्क्स। और अगर मैं, अ, ओबीसी एससी एसटी की बात करूं, अ, तो ये रहेगी 93 टू 104। ठीक है, इनके अंदर आपको ऐड कर लेना है 20 20 मार्क्स। ये पूरा ऑफिशियल डेटा दिया गया है कि कितने स्टूडेंट्स किस पर्टिकुलर कैटेगरीज के, अ, अप्लाई इनने किया था। ठीक है, कितनों ने रजिस्टर किया था, कितनों ने अप्लाई किया, कितना ये जैसे टोटल कैंडिडेट्स है, कितने क्वालिफाई हुए, ये पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। तो neet ug 2023 की भी जो कट ऑफ है 137 मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके होने चाहिए। ठीक है, कैटेगरी वाइज थोड़ा थोड़ा आपका कम होता जाएगा। तो ये आपकी कट ऑफ है, इतने मार्क्स आपको लाने ही लाने हैं। अगर इतने मार्क्स आपके नहीं बनते हैं तो आराम से बैठ जाइएगा, नेक्स्ट ईयर की तैयारी कीजिएगा, या फिर मैं तो बोलूँगी नेक्स्ट ईयर भी रहने दीजिएगा, क्योंकि अगर इतने मार्क्स नहीं बन रहे हैं तो नेक्स्ट ईयर भी आप कितना कर लोगे, तीन सौ, चार सौ, तीन सौ, चार सौ नंबर में कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन प्राइवेट मिलेगा। प्राइवेट कॉलेज में जो फीस होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, तो गवर्नमेंट कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी हाई जाती है। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो बहुत अच्छे से तैयारी की ज़रूरत है। ठीक है गाइज, फिर भी अगर किसी चीज़ को लेकर आपको डाउट है या किसी पर्टिकुलर कॉलेज की, पर्टिकुलर स्टेट की कट ऑफ जाननी है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।